नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं विकास कुमार। गाइज आज की हमारी इस वीडियो में हम सीखेंगे Sweet Home 3D के अंदर टेक्सचर लाइब्रेरी किस तरह से इंपोर्ट करते हैं। सो लेट्स कंटिन्यू गाइज, अब चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। और यदि आप भी इसके बारे में सीखना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक कंप्लीट देखिएगा, एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। ओके गाइज लेट्स कंटिन्यू और चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे। सो गाइज आ गए हम हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको सबसे पहले गूगल पेज को ओपन कर लेना है और यहाँ से हम simply sweet home 3D website को यहाँ पे ओपन कर लेंगे। उसके बाद आपको मेन वेबसाइट को यहाँ पे सबसे ऊपर जो लिंक आएगा W W dot sweet home three D dot com, इसकी वेबसाइट को यहाँ से ओपन कर लेना मेन लिंक से। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में थ्री डी मॉडल्स और टेक्सचर्स दोनों का यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। सपोर्ट के अंदर जाके आपको सबसे पहले यहाँ पे थ्री डी मॉडल्स के अंदर हम यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको थ्री डी मॉडल्स की लाइब्रेरी फाइल डाउनलोड कर लेनी है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे जो three D option three D sweet home three D logo बना हुआ है, इसके सामने आपको सबसे ऊपर मिलेगा one point eight G B twenty nine M B की ये फाइल है। इसके अंदर आपको पाँच सौ छः मॉडल्स फ्री मिल जाते हैं। तो आपको सिंपली इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए करना कुछ नहीं, इसको क्लिक करना है इसके ऊपर और सिंपली आपकी फाइल जो है यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ एक बार के लिए। यह स्टार्ट हो चुकी है फाइल, ठीक है गाइज। उसके बाद हम एक फाइल और है जो टेक्सचर्स की है, हम उसको भी डाउनलोड कर लेंगे। तो उसके बाद हम यहाँ पे थ्री डी मॉडल से नीचे ही यहाँ पे टेक्सचर्स का ऑप्शन मिलेगा आपको, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से सिंपली आपको यहाँ पे सेकंड नंबर वाली जो है टेक्सचर ई टास्क स्कोपिया 1.2 जीबी ये फाइल आपको डाउनलोड कर लेनी है। यहाँ पे आपको दो फाइल्स मिलेगी, लेकिन जो एटीन एम बी वाली फाइल है वो आपको डाउनलोड करनी है क्योंकि इसके अंदर सबसे ज़्यादा टेक्सचर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे ये देखिए 335 टेक्सचर इसके अंदर आपको मिलेंगे। सिंपली आपको इसके ऊपर भी क्लिक कर देना है और ये फाइल भी आपकी कुछ इसी तरह से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है गाइज। इन दोनों फाइल्स को आपको डाउनलोड कर लेना है सिंपली। ओके गाइज, उसके बाद आपको सिंपली करना कुछ नहीं है। हम सबसे पहले जहाँ पे आपने इसको डाउनलोड किया है उसको वहाँ पे ओपन करना है जाके। तो मैं इसको डाउनलोड ऑप्शन में देख लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है। तो सिंपली आपको सबसे पहले हम थ्री डी मॉडल्स और जो टेक्सचर की हमारी ये फाइल है, रार फाइल है, इसको हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। सिंपली इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, या तो आपको आपके पीसी में विन रार होनी चाहिए, वरना आप इसको एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको सिंपली सबसे नीचे वाला ऑप्शन जो extract to three D models अपना आप इसके नाम से ही फोल्डर बन जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना आपको। तो ये देखिए यहाँ पे आपको एक फोल्डर बन जाएगा कुछ इस तरह से, और यहाँ पे आपको फाइल मिल जाएगी जो आपको इंपोर्ट करनी है Sweet Home 3D के अंदर, ठीक है गाइस। इसी प्रकार हम जो हमारी सेकंड फाइल है टेक्सचर वाली, उसको भी हम उसी प्रकार एक्सट्रैक्ट कर लेंगे और उसका भी इसी प्रकार फोल्डर बन जाएगा। तो ये काम आपको Sweet Home 3D को ओपन करने से पहले कर लेना है। तो गाइस अब हमारा फाइनल स्टेप रह जाता है कि इसको हम Sweet Home 3D के अंदर किस तरह से इंपोर्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे Sweet Home 3D को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं Sweet Home 3D के अंदर आ गया हूँ। तो अब जैसा देख पाएंगे, सबसे पहले यदि मैं टेक्सचर की बात करूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे कोई रूम बनाया, ठीक है गाइज।
यहाँ पे मैंने कोई रूम बनाया, सपोज कीजिए, उसके बाद मैंने इसके अंदर कुछ फ्लोरिंग वगैरह करनी है। जैसे मैंने इसके अंदर एक फ्लोर इंसर्ट किया, आप यहाँ पे थ्री डी में देख सकते हैं। ये मैं आपको उदाहरण के लिए बता रहा हूँ। अभी हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट जो इसके अंदर टेक्सचर्स होते हैं वो दिखाऊंगा मैं, और उसके बाद इंपोर्ट करने के बाद कितने टेक्सचर्स आएंगे वो मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर डबल, डबल क्लिक करके जब हम इसको एडिट करें फ्लोर को, और यहाँ से टेक्सचर के अंदर जाएंगे, ये देखिए कलर्स का तो कोई मैटर ही नहीं है क्योंकि हम टेक्सचर की लाइब्रेरी इंपोर्ट कर रहे हैं। कलर्स का मैटर इसलिए नहीं है, कलर्स तो क्योंकि आपको यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मिलते हैं, कोई भी कलर आप बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे टेक्सचर्स के अंदर जाएंगे तो आपको सिंपली ये देखिए सिर्फ इतने टेक्सचर्स ही आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एक कुल मिला के बीस या पच्चीस टेक्सचर आपको मिलते हैं बाय डिफॉल्ट इसके अंदर। जैसे ग्रास का है या फ्लोर का है, देखिए जैसे ये कुछ मिट्टी टाइप का है, यहाँ पे स्काई का है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि आप टाइल का टेक्सचर देखें तो आपको बहुत ही कम टेक्सचर यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है गाइज। ये वॉल स्टोन का है, तो आप देख सकते हैं आपको बहुत ही कम यहाँ पे टेक्सचर देखने को मिल रहे हैं। अब हम इसके अंदर जो है टेक्सचर लाइब्रेरी को इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद देखेंगे हमें कितने टेक्सचर मिलते हैं। यहाँ पे फर्नीचर के अंदर जाना है आपको, यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे एक तो ऑप्शन मिलेगा आपको इंपोर्ट फर्नीचर का और एक ऑप्शन मिलेगा आपको इंपोर्ट फर्नीचर लाइब्रेरी का, ठीक है। और इसी प्रकार इंपोर्ट टेक्सचर और इंपोर्ट टेक्सचर लाइब्रेरी। यदि हम इंपोर्ट टेक्सचर के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम सिर्फ एक टेक्सचर ही इंपोर्ट कर पाएंगे, लेकिन यदि हम इंपोर्ट टेक्सचर लाइब्रेरी के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम कंप्लीट लाइब्रेरी एक टाइम पे ही इंपोर्ट कर लेंगे। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली हमने जहाँ पे उन फोल्डर्स को एक्सट्रैक्ट किया था वहाँ पे चले जाना। तो मैं ऐसे एक बार डेस्कटॉप पे जाता हूँ और यहाँ से मैं एडमिन के अंदर जाऊँगा और यहाँ से हमें डाउनलोड्स का ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड्स के ऑप्शन के अंदर ये देखिए ये दो फोल्डर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो आपने एक्सट्रैक्ट किए थे। तो यहाँ पे टेक्सचर वाली जो फोल्डर को हमें ओपन कर लेना है, उसके अंदर आपको यहाँ पे एक फाइल मिलेगी, उसको यहाँ पे सिंपली ओपन कर लेना है। और उसके बाद ये यहाँ पे मैसेज आएगा, ये देखिए टेक्सचर लाइब्रेरी ई टास्क स्कोपिया, ठीक है, dot S H three T was successfully imported, यानी कि हमारे टेक्सचर इंपोर्ट हो चुके हैं। अब हम फिर से जाके देखेंगे कि कितने ज़्यादा टेक्सचर हमारे Sweet Home 3D के अंदर बढ़ चुके हैं। तो यहाँ टेक्सचर पे क्लिक करूँगा तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे थ्री थ्री फाइव यानी कि तीन सौ पैंतीस टेक्सचर और इंपोर्ट हो चुके हैं। यदि आप ओनली टेक्सचर इंपोर्ट करोगे तो सिर्फ एक टेक्सचर इंपोर्ट होगा, लेकिन टेक्सचर लाइब्रेरी की हेल्प से आप सभी टेक्सचर्स एक साथ इसके अंदर इंपोर्ट कर पाओगे। अभी आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे सर्च भी कर पाएंगे। यदि यहाँ पे मैं टाइल सर्च करूँ तो ये देखिए कितने प्रकार की टाइल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। बाथरूम की, फ्लोरिंग की, सभी टाइल्स यहाँ पे आपको अलग-अलग देखने को, वॉल टाइल्स सभी दिखने को मिल जाएगी। यदि यहाँ पे आपको फ्लोर की टाइल चाहिए है तो यहाँ पे फ्लोर भी आपको अलग-अलग टाइप के यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ये देख सकते हैं आप।
ये देखिए, ठीक है। तो टेक्सचर लाइब्रेरी इंपोर्ट करने का हमें ये फ़ायदा है, हमें अनगिनत टेक्सचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं यूज़ करने के लिए, ठीक है गाइज। और यहाँ पे आप इनका साइज़ भी बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पे यदि पहले मैं इसको डायरेक्ट इंपोर्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे अभी आप देख सकते हैं इनकी टाइल्स का साइज़ काफ़ी छोटा है, तो मैं इसको एडिट करना चाहूँ, पीछे इसके अंदर जाऊँगा तो यहाँ पे इसको 200% करूँगा तो इसका साइज़ डबल हो जाएगा। तो ये देखिए हो गया ना इस तरह से। तो गाइज़ ये तो था, इस तरह से हम टेक्सचर लाइब्रेरी इंपोर्ट कर सकते हैं। फाइनल जो हमारा टॉपिक है, अब आते हैं हम हमारे जो है मॉडल्स के अंदर, जो थ्री डी मॉडल्स हम इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये बेडरूम है, बाथरूम है, बाथरूम के अंदर आप देख सकते हैं बहुत ही कम आइटम है, यहाँ पे देखने को कम आइटम मिलते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे पास यदि हम यहाँ से बेडरूम के अंदर या लिविंग रूम के अंदर भी जाएँ तो ये देखिए हमारे पास काफ़ी लिमिटेड से यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं लिमिटेड सा यहाँ पे फर्नीचर है। अब हम यहाँ पे फर्नीचर लाइब्रेरी इंपोर्ट करेंगे और हमारे पास अनगिनत यहाँ पे फर्नीचर और थ्री डी मॉडल्स भी हमको मिल जाएंगे, ठीक है। तो फर्नीचर को भी इंपोर्ट करने के लिए सिंपली आपको फर्नीचर के अंदर जाना है और यहाँ से इंपोर्ट फर्नीचर लाइब्रेरी के ऊपर आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। यही थिंक इसके अंदर भी है। यदि आप यहाँ से अकेला इंपोर्ट फर्नीचर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ आप एक मॉडल ही इंपोर्ट कर पाएंगे, लेकिन यदि आप इंपोर्ट फर्नीचर लाइब्रेरी के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे सभी मॉडल्स को एक साथ इंपोर्ट कर पाएंगे। यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पे थ्री डी मॉडल जो हमने डाउनलोड किया था इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कॉन्ट्रीब्यूशन इस फाइल को हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे ये देखिए फर्नीचर लाइब्रेरी सक्सेसफुली इंपोर्टेड। अब आप देख सकते हैं बाथरूम के अंदर भी आपको कितने ज़्यादा आइटम यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है गाइज। उसके बाद यदि बेडरूम के अंदर जाएंगे तो बेडरूम के अंदर भी आपको काफ़ी आइटम्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसी तरह आप और लाइब्रेरी भी डाउनलोड करके इसके अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन ये जो है फ्री है जिसको आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से, ठीक है गाइज। ओके गाइज, ये था हमारा आज का छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हमने सीखा कि Sweet Home 3D के अंदर किस तरह से हम टेक्सचर और फर्नीचर लाइब्रेरी इंपोर्ट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और गाइज यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।